Welcome dear students, H R sir classes में आप लोगों का फिर से स्वागत, वेलकम और अभिनंदन। हम पढ़ रहे हैं क्लास टेन का चैप्टर नंबर फोर और चैप्टर नंबर फोर में आज हम पढ़ेंगे एंटीजन व ऐंटीबॉडी। एंटीजन क्या होते हैं, ऐंटीबॉडी क्या होते हैं, बड़ी विस्तृत अध्ययन करेंगे, ध्यान से पूरी क्लास सुनेंगे। एंटीजन क्या है, ऐंटीबॉडी क्या है। देखिए, एंटीजन किसे कहेंगे? शरीर में प्रवेश करने वाले बाहरी पदार्थ या रोगाणुओं को एंटीजन या प्रतिजन कहते हैं। परिभाषा याद हो गई होगी। शरीर में प्रवेश करने वाले बाहरी पदार्थ या रोगाणुओं को क्या कहते हैं? एंटीजन कहते हैं। एंटीजन के गुण क्या हैं? नंबर फर्स्ट, इनका आणविक भार 6000 डाल्टन होता है। नंबर सेकंड, ये प्रोटीन, पॉलीसैकेराइड्स, लिपिड्स और न्यूक्लिक एसिड्स आदि के बने हो सकते हैं। एंटीजनी निर्धारक या epitope, एंटीजन का वह भाग जो ऐंटीबॉडी के साथ जुड़ता है, यह छः से आठ एमिनो अम्लों का बना होता है। एक एंटीजन में कई epitope हो सकते हैं और epitope की संख्या को एंटीजन की संयोजकता भी कहते हैं। जीवाणुओं में इनकी संख्या सौ से अधिक होती है। ऐंटीबॉडी या प्रतिरक्षी क्या होते हैं? एंटीजन या प्रतिजन को नष्ट करने वाले पदार्थ प्रतिरक्षी कहलाते हैं, यानी कि वे पदार्थ जो एंटीजन को नष्ट करते हैं, रोगाणुओं को नष्ट करते हैं, और इन्हें इम्यूनोग्लोबिन भी कहते हैं। इसे आईजी से रिप्रेजेंट करते हैं और ये प्लाज्मा कोशिकाओं द्वारा बने गामा ग्लोबुलिन प्रोटीन हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिए आप, paratope क्या होते हैं? प्रतिरक्षी या ऐंटीबॉडी का वह भाग जो कि एंटीजन के साथ जुड़ता है वह paratope कहलाता है। प्रतिरक्षी या ऐंटीबॉडी का वह भाग जो कि एंटीजन के साथ जुड़ता है वह क्या कहलाता है? paratope कहलाता है। इनको ध्यान से सुने, याद करें, प्रतिरक्षी या एंटीजन की ये महत्वपूर्ण बातें। Thank you.